नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल sk agritech में। तो आज हम आपको इसबगोल की फसल में ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार, ज़्यादा से ज़्यादा फुटान और फंगस को मिटाने वाली दवाइयों, खाद और टॉनिक के बारे में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहे और पास ही के लाल अक्षरों में दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर भी बटन दबा दीजिए। तो मैं बात करता हूँ सबसे पहले इसबगोल के फुटान की, क्योंकि जितनी ज़्यादा फुटान होगी उतनी ज़्यादा इसबगोल में डोडियाँ आएगी और जितनी ज़्यादा डोडियाँ आएगी उतनी ही पैदावार ज़्यादा होगी। तो उसके लिए आप कृषि रसायन की पोषक सुपर ले सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी दवाई है। यह जो है 250 मिलीलीटर की आती है और इसकी जो रेट है वो तीन सौ रुपये पर सीसी में आती है। तो हमारे यह जो इसबगोल है यह लगभग दो बीघा का है। तो एक बीघा में एक पोषक सुपर और दो बीघा में दो पोषक सुपर। तो इसमें जो 250 मिलीलीटर आती है, तो इसमें आप अगर 15 लीटर की टंकी में इसको डालते हैं तो इसकी जो पर टंकी की मात्रा होती है वो होती है 10 मिलीलीटर। तो आप 10 मिलीलीटर 15 लीटर पानी में घोल के एक टंकी में इसको डालें और दो बीघा में 10 टंकी का घोल बनाए। उसके बाद मैं बात करता हूँ इसमें जो भी फंगस लगते हैं तो उन फंगस को कैसे हटाया जाए। तो उसके लिए हम मैं आपको फंगिसाइड यानी कि फफूंदी नाशक दवाई के बारे में बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ विटावेक्स पावर के बारे में, जो कि धानुका कंपनी की आती है। तो यह विटावेक्स पावर जो है 250 ग्राम की आती है और इसकी जो रेट है वो है पाँच सौ रुपये। तो आप इसको दो बीघा में 250 ग्राम को डालिए। एक बीघा में आप लगभग एक सौ पिचहत्तर ग्राम इसको डालिए और दो बीघा में आप इसको 250 ग्राम डालिए। और उसके बाद मैं आपको कार्बोमोन मेन के बारे में बताता हूँ। तो यह जो है माइक्रो फर्टिलाइज़र कंपनी की आती है। तो आप यह आधा किलो का पैकेट आता है और इसकी रेट है तीन सौ रुपये। तो इसको भी आप अपने दो बीघा के इसबगोल में डालिए। और उसके बाद मैं बात करता हूँ इसबगोल की फुटान के बारे में, क्योंकि जितनी ज़्यादा फुटान होगी उतनी ही ज़्यादा आपको पैदावार देखने को मिलेगी। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ एन पी के जीरो जीरो पचास। तो इसमें जो है नाइट्रोजन ज़ीरो प्रतिशत रहता है, क्योंकि नाइट्रोजन जो है हमारी ज़मीन में पहले से ही मौजूद रहता है, जो कि बहुत ही भारी मात्रा में हमारी ज़मीन में रहता है। लेकिन अगर आपकी ज़मीन में ना हो तो आप इसमें उन्नीस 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 एन पी के खाद का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन हमने जीरो जीरो पचास का किया है। उसके बाद मैं बात करता हूँ फास्फोरस की। तो फास्फोरस जो है हमारे इसबगोल की फसल में भरपूर मात्रा में हमारी इस मिट्टी में देखने को मिलता है। तो इसमें हमारे फास्फोरस की कमी नहीं होती है, लेकिन अगर आपके फास्फोरस की कमी है तो आप इसमें उन्नीस उन्नीस खाद डालें। लेकिन बाद में बात करते हैं पोटेशियम, जो कि इसमें पचास प्रतिशत आता है। तो हमारी ज़मीन में जो है पोटेशियम की मात्रा बहुत ही कम, और जितना ज़्यादा पोटेशियम होगा उतने ही ज़्यादा तने का विकास होगा। तो आप नाइट्रोजन की बात करते हैं तो नाइट्रोजन जो है जड़ों का विकास करता है। पोटेशियम फास्फोरस की बात करते हैं तो फास्फोरस जो है तने का विकास करता है। लेकिन पोटेशियम जो है वो फल का विकास करता है। तो हमें जो चाहिए फल, यानी कि अगर जितना ज़्यादा फल होगा उतनी ज़्यादा पैदावार होगी। तो इसीलिए आप अगर ज़्यादा फल लेना चाहते हैं तो एन पी के ज़ीरो ज़ीरो पचास खाद का ही प्रयोग करें, जो कि सागर राज का आता है। और यह एक थैली जो है सौ रुपये की आती है, यानी एक थैली में एक किलो आता है, जो कि सौ रुपये का आता है। तो एक थैली आपको एक बीघा में ही लाना है। तो हमारी यह जो इसबगोल है यह दो बीघा का है, तो हमने दो थैलियाँ लाई। और अब मैं बताता हूँ कि इनको आपको कितने गोल में डालना है। तो जैसे कि आपको एक 500 लीटर की टंकी लानी है और उस 500 लीटर की टंकी में इन सभी दवाइयों को मिलाना है दो बीघा में। और अगर आपके चार बीघा खेत है तो आपको हज़ार लीटर पानी चाहिए, लेकिन हमारे दो बीघा है तो हमने 500 लीटर पानी में इसको मिलाया, क्योंकि भारी मात्रा में यह सभी को फ़ायदा दे सके और पूरे खेत में आ सके। तो आपको 500 लीटर में इन सारी दवाइयों को मिलाना है। तो दो बीघा में 500 लीटर पानी में सबसे पहले दो दो सौ पचास, दो सौ पचास मिलीलीटर यानी कि 500 मिलीलीटर आपको पोषक सुपर डालना है। उसके बाद दो किलो आपको ज़ीरो ज़ीरो पचास डालना है और उसके बाद आपको फंगिसाइड डालना है 500 ग्राम। तो यह हम अलग अलग कंपनी की लाए हैं, वैसे दोनों में एक ही मात्रा है और एक ही काम करती है। तो आप इनमें से कोई सा भी 500 ग्राम का ला सकते हो। और आधा लीटर पोषक सुपर लाना है और दो किलो आपको एन पी के लाना है और अपने इसबगोल की फसल में छिड़क देना है। तो इसबगोल की फसल में जब आप इनको छिड़केंगे और उसके बाद आप अपने इसबगोल में दूसरी पिलाई कीजिएगा। और अगर आप दूसरी पिलाई के बाद भी इनको छिड़कते हैं तो भी कोई बात नहीं, इन पत्तियों के सहारे से वो ज़मीन में चला जाता है। इन सभी दवाइयों को आपको छिड़क लेना है बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही अच्छी आपको पैदावार मिलेगी, जो इसबगोल की पैदावार होगी और लगभग दस क्विंटल से ज़्यादा ही होगी। तो इससे आपको इसबगोल की फसल में आपको बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फ़ायदा मिलेगा। तो हूँ कि आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। जय जवान जय किसान। धन्यवाद किसान भाई।